अंतरराष्ट्रीय युवा विद्वान, जैन दर्शन में यूनिवर्सिटी टॉप व गोल्ड मेडलिस्ट, जैन सिद्धांत एवं न्याय विषयों को सरलता से समझाने वाले, यूएसए, इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया आदि अनेक देशों में जैन धर्म की महती प्रभावना करने वाले, पंडित टोडरमल पुरस्कार, युवा विद्वत रत्न आदि अनेक पुरस्कारों से सम्मानित मूर्धन्य विद्वान डॉक्टर संजीव कुमार गोधा जयपुर द्वारा जानिए धर्म का मर्म।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्री निहाल चंद्र जी जैन, श्रीमती अचरज कुमारी जैन, श्री घेवर चंद्र जी जैन, श्रीमती कल्पना देवी जैन, श्रीमती सुनीता जैन, श्री विनय जैन, श्रीमती पूर्वी जैन, जयपुर, राजस्थान।
नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। नमो अरिहंताणं, नमो सिद्धाणं, नमो आयर्याणं, नमो वज्झायाणं, नमो लोये सव्वसाहुणम्। ओकारं बिन्दुसंयुक्तं नित्यं ध्यायन्ति योगिनः। कामदं मोक्षदं चैव ओंकाराय नमो नमः। अविरल शब्द घनोघ प्रक्षालित सकल भूतल मल कलंकः मुनिभिरुपासित तीर्था सरस्वती हरतु नो दुरितान्। अज्ञानतिमिरान्धानां ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्री परम गुरुवे नमः। परंपराचार्य गुरुवे नमः। सकल कलुष विध्वंसकं श्रेयसां परिवर्धकं धर्म संबंधकं भव्य जीव मनः प्रतिबोधकारकं पुण्य प्रकाशकं पाप प्रणाशकमिदं शास्त्रं श्री संयम प्रकाश नामधेयम्। अस्य मूल ग्रंथ कर्ता रहे श्री सर्वज्ञ देवास्तदुत्तर ग्रंथ कर्ता रहे श्री गणधर देवाः। प्रतिगणधर देवास्तेषां वचनानुसारमासाद्य आचार्य श्री कुंद कुंद आमनाये आचार्य सूर्य सागरेण विरचितं श्रोतारः सावधानतया शृण्वन्तु। मंगलम भगवान वीरो मंगलम गौतमो गणी मंगलम कुंद कुंदाद्यो जैन धर्मोस्तु मंगलम। सर्वमंगल मांगल्यम सर्वकल्याणकारिकं प्रधानं सर्वधर्माणां जैनं जयतु शासनं, जैनं जयतु शासनं, जैनं जयतु शासनम।
संयम प्रकाश नाम का ये ग्रंथ है और चर्चा चल रही है कुछ शक्तियों के संदर्भ में। शक्तियाँ हैं वस्तु की, इसलिए अत्यंत प्रसन्नता की बात यह है, क्योंकि मैं भी एक वस्तु हूँ, इसलिए मेरी शक्तियों की चर्चा चल रही है। जब कभी चर्चा की जाती है आत्मा की शक्तियों के संदर्भ में तो लोग भूत प्रेतों वगैरह की बातें समझने लगते हैं, और जब हम ये कहते हैं कि नहीं, ये आत्मा की शक्ति की बात नहीं है, ये तो वस्तु की शक्ति की बात है। जब वस्तु की शक्ति बतलाई जाती है तो फिर सहज ही ये समझ में आता है कि अरे अरे अकेले मुझ में ही नहीं है, सब में ही है। कोई भूत प्रेत की शक्तियों की बात नहीं है, हम में भी इस तरह की शक्तियाँ मौजूद है, पाई जाती है। इन शक्तियों की चर्चा करते हुए कल हम आपके बीच में अस्तित्व और वस्तुत्व इसकी चर्चा कर चुके थे। बड़े मार्मिक प्रकरण है। मेरे अस्तित्व को कोई दुनिया की ताकत चैलेंज नहीं कर सकती है, मेरे अस्तित्व को कोई मिटा नहीं सकता है। दुनिया की यह ताकत नहीं जो मेरे अस्तित्व को बदल सके, मेरे अस्तित्व को मिटा सके। किसी की ताकत नहीं है। मैं स्वयं अपने अस्तित्व शक्ति से जीता हूँ। हर वस्तु में एक अस्तित्व नाम की योग्यता है, हर वस्तु में एक वस्तुत्व नाम की योग्यता है। आप जानते हैं, इस अस्तित्व नाम की योग्यता के कारण वस्तु को सत कहा जाता है। सत क्यों कहते हैं ये बताइए? वस्तु को सत क्यों कहते हैं? एक अस्तित्व नाम की योग्यता है, इसलिए सत कह रहे हैं। अच्छा, इस द्रव्य को वस्तु क्यों कहते हैं ये बताइए?
कुछ काम भी है उसका उसका कुछ काम भी है।
क्या नहीं, वस्तु क्यों कहते हैं? क्योंकि उसका, उसमें एक वस्तुत्व नाम का गुण है।
भाई वो काम भी है सिर्फ।
आप समझिएगा क्या कह रहे हैं। एक वस्तुत्व नाम का गुण होने से उसे वस्तु कहा जाता है, अस्तित्व नाम का गुण होने से उसे सत कहा जाता है। आज हम चर्चा करेंगे एक तीसरे गुण की, जिसका नाम है द्रव्यत्व नाम का गुण, और उस द्रव्यत्व गुण के कारण उसी वस्तु को द्रव्य कहा जाता है। बोलो, पदार्थ की द्रव्य संज्ञा कैसे पड़ी? पदार्थ को वस्तु कैसे कहा गया? पदार्थ को सत क्यों कहा गया? ये सब नामकरण है। ये जैसी क्वालिटी पाई जाती है उसे देख करके उस तरह का नामकरण कर दिया जाता है। सत है क्योंकि अस्तित्व नाम का गुण है, वस्तु है ये क्योंकि वस्तुत्व नाम का गुण है। अरे ये द्रव्य है क्योंकि इसमें द्रव्यत्व नाम का गुण है। द्रव्यत्व गुण के कारण वस्तु को द्रव्य कहते हैं। ये द्रव्यत्व गुण क्या काम कर रहा है? बोले उत्पाद व्यय द्रव्य युक्तम सत। दो बातें हो गई, एक हो गया उत्पाद व्यय और दूसरा हो गया द्रव्य। क्या उत्पाद व्यय और द्रव्य, दो बातें हो गई ना। तो द्रव्य है सत और उत्पाद व्यय है द्रव्य।
एक है अस्तित्व नाम का गुण, एक है द्रव्यत्व नाम का गुण। यहाँ प्रसंग है आज द्रव्यत्व नाम के गुण का। यहाँ प्रसंग है द्रव्यत्व गुण की चर्चा करने का। हम द्रव्यत्व गुण की चर्चा को आपके बीच में यहाँ प्रारंभ कर रहे हैं। दो की परिभाषाएं याद होनी चाहिए, ये बहुत महत्वपूर्ण परिभाषाएं हैं। जैसे अस्तित्व की परिभाषा थी, जिस शक्ति के कारण द्रव्य का कभी नाश नहीं होता और नया द्रव्य उत्पन्न भी नहीं होता। अरे साहब दुनिया नष्ट हो जाएगी, क्या बात कर रहे हो आप, अरे ऐसे ऐसे अणु बम परमाणु बम बन गए हैं पंडित जी, क्या बताएं आपको, दुनिया खत्म हो जाएगी। अरे दुनिया खत्म हो जाएगी, दुनिया का एक परमाणु खत्म नहीं हो सकता है। क्या एक परमाणु मात्र खत्म नहीं हो सकता है? आप दुनिया के खत्म होने की बात कैसे करते हो? ये वस्तु है, ये वस्तु का स्वरूप है भाई साहब। अस्तित्व नाम का गुण है, ये टिकाए रखता है, बहुत पावरफुल गुण है ये अस्तित्व नाम का गुण है। दुनिया को कोई बना नहीं सकता है, दुनिया को कोई नष्ट नहीं कर सकता है। अस्तित्व हो गया। चलिए वस्तुत्व की चर्चा की। वस्तुत्व गुण किसे कहते हैं? क्या वस्तुत्व किसे कहते हैं? जिस शक्ति के कारण द्रव्य में प्रयोजनभूत क्रिया होती हो। क्या जिस शक्ति में, जिस शक्ति के कारण द्रव्य में अर्थ क्रिया माने प्रयोजनभूत क्रिया होती है, उस शक्ति को वस्तुत्व नाम का गुण कहते हैं। बराबर, एक हो गया अस्तित्व, एक हो गया वस्तुत्व। देखिए तीसरी शक्ति पेज नंबर 43 पर तीसरी शक्ति है, जिस शक्ति के निमित्त से, बहुत गजब की शक्ति है, बहुत मजा आएगा भी आपको इस शक्ति को देख देख करके आपको मजा आएगा, ऐसी शक्ति है। जिस शक्ति के निमित्त से, शक्ति का निमित्त है, जिस शक्ति के निमित्त से द्रव्य एक पर्याय को छोड़कर दूसरी पर्याय माने अवस्था रूप परिणमन करता है, बदलता है, वह द्रव्यत्व गुण है। इसका मतलब द्रव्यत्व गुण के कारण वस्तु में एक इस प्रकार की योग्यता पाई जाती है कि वो निरंतर बदलती रहे। ओहो, अच्छा आपको क्या पसंद है भाई साहब? आपको बदलाव पसंद है या आपको नहीं बदलने वाला पसंद है? बोलो क्या करना है? आपको बदलाव पसंद है या नहीं बदलने वाला पसंद? अरे साहब क्या बात कर रहे हो, अपने को तो यार परमानेंट चीज चाहिए बड़ी ध्रुव वस्तु चाहिए अपने को, तो चिंता मत करो। क्या एक अस्तित्व नाम का गुण है, वो कह रहा है कि नो चेंज, डोंट वरी, वस्तु कभी नहीं बदलती है, वस्तु के मूल स्वरूप में कभी परिवर्तन नहीं हो सकता है। अस्तित्व, अस्तित्व नाम का गुण है ना, अस्तित्व गुण कभी नहीं बदलता है, वो वस्तु के स्वरूप को कभी नहीं बदलने देता है, स्वरूप कभी नहीं बदलेगा।
भाई साहब सुनो, यदि ये जो वस्तुत्व नाम का गुण और अस्तित्व नाम का गुण, द्रव्यत्व नाम के गुण यदि ये ना होवे तो बड़ी गड़बड़ हो जाए।
नाश नहीं होती वस्तु।
क्या अस्तित्व गुण के कारण वस्तु का स्वरूप कभी नहीं बदलता। मैंने शायद पता नहीं दो पांच दिन पहले कभी कुछ इस तरह की बात कही है कहीं, आपके बीच में कही है नहीं पता नहीं, लेकिन तिजोरी में ले जा करके गोल्ड रखो और दो तीन साल बाद में देखो, लॉकर में ले जा करके रखो और छः महीने बाद में टटोलो, तो आपको भरोसा है गोल्ड रखा था तो गोल्ड ही मिलेगा।
स्वरूप नहीं बदलेगा मतलब।
इस बात का भरोसा है ना आपको? क्या बिल्कुल पक्का भरोसा है।
अस्तित्व नाश नहीं होता, इतनी बात है।
क्या माने वो अपने मूल स्वरूप को कभी नहीं छोड़ती, यह अस्तित्व का काम है। क्या वही का वही मिलेगा। फिर कह रहे हैं अपना अपना काम बराबर करता रहेगा, ये वस्तुत्व है और निरंतर परिणमनशील है, परिवर्तनशील है, इसका नाम है द्रव्यत्व। अरे यार परिणमन तो अच्छी चीज नहीं, अरे भाई साहब परिणमन यदि नहीं होगा, बदलाव यदि नहीं होगा तो सारी सृष्टि रुक जाएगी। बदलाव नहीं होगा तो आप जहाँ बैठे हैं वहाँ के वहीं बैठे रह जाएंगे। बदलाव यदि नहीं होगा तो कूटस्थ हो जाएगी वस्तु। बदलाव यदि नहीं होगा तो आप हिल नहीं पाएंगे। बदलाव नहीं होगा तो हर वस्तु स्टैचू बनकर स्टैचू बन के रह जाएगी।
क्या मोक्ष कैसे होगा?
क्या
आपका मेरा रहेगा।
बदलाव यदि नहीं होगा तो आपके दुख का नाश कैसे होगा ये तो बतलाओ। बीमारी कैसे जाएगी? ये द्रव्यत्व नाम का गुण आपको विश्वास दिला रहा है, डोंट वरी, चिंता मत कीजिए आप, घबराहट की जरूरत नहीं है, बीमारी हुई है तो बीमारी मिट भी जाएगी। ये विश्वास दिला रहा है हमारे को द्रव्यत्व नाम का गुण। क्या कूटस्थ का मतलब नहीं बदलने वाला। कूटस्थ माने जस्ट लाइक कीली, ये जो होते हैं ना अपने चक्की में, चक्की में जो सेंटर में जो कीली होती है वो कूटस्थ है, स्थिर है, वो बदलाव नहीं हो सकता है। तो यदि ऐसा मान लेंगे तो महा अनर्थ हो जाएगा, फिर आप सुखी नहीं हो पाओगे, फिर आपके मिथ्यात्व का अभाव नहीं हो पाएगा, मिथ्या दृष्टि जीव सम्यक दृष्टि नहीं बन पाएगा, संसारी जीव को मोक्ष की प्राप्ति नहीं होगी, सारे परिवर्तन रुक जाएंगे। क्या ये कितनी पावरफुल चीज है द्रव्यत्व, जो हमें विश्वास दिला रहा है कि आपको चिंता करने की जरूरत। अरे यार मैं बहुत परेशान हूँ, अरे यार मैं बहुत परेशान हूँ, आपको पता नहीं है भाई साहब कितनी परेशानियां हैं मेरी मेरी लाइफ में। बोले सुनो, परेशानियों को उठा करके ताक में धर दो, दिमाग बदल लो, क्योंकि ये परेशानियां परमानेंट नहीं है, परेशानियां परमानेंट नहीं हुआ करती है। अरे नहीं साहब मेरे तो पता नहीं किस्मत ही कैसी है, मेरी तो किस्मत फूटी हुई है और मेरी तो किस्मत में ऐसा और मेरी तो किस्मत में ऐसा। अरे भाई तू सुन तो सही, तेरी किस्मत की क्या बात बताएं हम।
हम ये कह रहे हैं तेरी किस्मत ऐसी है कि तू जिसको बदलना चाहता है वो बदलता है और जिसको नहीं बदलना चाहता है वो नहीं बदल सकता है। तू क्या किस्मत की बात करता है? बीमारी परमानेंट नहीं है, दुख परमानेंट नहीं है, टेंशनें परमानेंट नहीं है, घबराहट परमानेंट नहीं है, प्रॉब्लम्स परमानेंट नहीं है, आफतें परमानेंट नहीं है। जितनी आफत माथे पर आ गई है वो आफत मिट जाएगी, बनी नहीं रहेगी। ये विश्वास दिला रहा है द्रव्यत्व नाम का गुण। चेंजेबल है, चेंज हो जाता है। सोचना गंभीरता से क्या सिखा रहे हैं ये, ये द्रव्यत्व नाम का गुण क्या सिखा रहा है? वस्तु एक समय के लिए भी रुकती नहीं है भाई साहब, रुकती नहीं है, रुकती ही नहीं है। कब तक टिकेगा कोरोना? कब तक टिकेगा? एक साल, डेढ़ साल, अरे साहब इतना लंबा टाइम हो गया, दो दो साल, अरे साहब क्या बात कर रहे हो, इतना लंबा टाइम, अरे भाई टिकेगा नहीं। लेकिन क्या ये टिकता नहीं है, ये पर्याय है, पर्याय प्रतिक्षण परिवर्तनशील है, प्रतिक्षण बदलती है। क्या
सुख भी उदय अनुसार होगा।
इंद्रिय जन्य सुख दुख परिस्थितियां कुछ परमानेंट नहीं है, स्थायित्व नहीं है कुछ भी। तो ये स्थायित्व नहीं है तो ये अच्छी चीज है कि खराब चीज है? अरे बहुत अच्छी चीज है ना। जिनको आप मिटाना चाहते हो वो मिट जाएगी। अरे साहब लेकिन आत्मा भी मिट जाएगा तो, क्योंकि द्रव्यत्व है ना।
वो अस्तित्व गुण है ना उसमें।
यदि आत्मा भी मिट जाएगा तो बोले नहीं मिटेगा। क्यों नहीं मिटेगा? इसलिए नहीं मिटेगा क्योंकि आत्मा में एक अस्तित्व नाम का गुण है, अस्तित्व नाम का गुण है, इसलिए आत्मा नहीं मिटेगा। वस्तुत्व नाम का गुण है, इसलिए अपना काम करता रहेगा। और द्रव्यत्व नाम का गुण है, इसलिए प्रति समय बदलता रहेगा।
और यह बदलेगी।
सुनिए, मिथ्यात्व को नाश करने की चिंता मत रखिए, क्योंकि मिथ्यात्व नष्ट हुए बिना रहेगा नहीं। हर समय नष्ट हो जाएगा, हर समय नष्ट हो रहा है, इसलिए चिंता करने की जरूरत नहीं है। अरे साहब क्या बात कर रहे हो, नष्ट हो रहा है क्या हर समय? हमारा मिथ्यात्व भी कि हाँ जी, आपका मिथ्यात्व भी हर समय नष्ट हो रहा है। तो प्रॉब्लम किस बात की है? प्रॉब्लम इस बात की है सचिन जी कि अगले समय की पर्याय में दोबारा पैदा हो रहा है। क्या हमें मिथ्यात्व को मारना नहीं है? क्या कर समझना समझना गहराई से मैं क्या कहना चाह रहा हूं, हमें मिथ्यात्व को मारना नहीं है, हमें रागादिक को मारना नहीं है, हमें रागादिक को नष्ट नहीं करना है। क्या बात कर रहे हो, रागादिक नष्ट नहीं करने की? हाँ जी, तो क्या करना है? बोले अगले समय की पर्याय में रागादिक उत्पन्न नहीं हो, ये प्रयास करना है। क्या कहा? जो राग उत्पन्न हुआ वो राग नष्ट हो रहा है, प्रति समय राग पर्याय उत्पन्न होकर के नष्ट हो रही है, हर समय विभाव उत्पन्न होकर के नष्ट हो रहा है, वो परिवर्तनशील है, वो मेंटेन नहीं है।
राग मेंटेन नहीं रहता है, विभाव मेंटेन नहीं रहता है, विकार मेंटेन नहीं रहता है, गुस्सा परमानेंट नहीं रहता है, गुस्सा स्थायी नहीं है, गुस्सा टिकता नहीं है। ये कहता है नहीं मैं, मैं तो मैं तो नष्ट कर दूं, गुस्सा क्रोध को नष्ट करो। अरे नष्ट क्या, अगले समय तो वो अपने आप ही नहीं रहेगा, तो फिर करना क्या है? क्या करना यह है कि अगले समय की पर्याय में मिथ्यात्व उत्पन्न नहीं हो। करना क्या है कि अगले समय की पर्याय में रागादिक उत्पन्न नहीं हो। करना क्या है कि अगले समय की पर्याय में क्रोधादिक विभाव भाव उत्पन्न ना हो। ये प्रयास करना है, इसे ही मिटाना कहते हैं। द्रव्यत्व गुण ये कह रहा है, क्योंकि जिसे आप मारना चाहते हो उसका तो स्वभाव ही मर जाना है। क्या ख्याल में आ रही है बात? आप कह रहे हो ये मर जाए, ये मर जाए, ये नष्ट हो जाए, अरे वो मरने वाला है,
यह बदलेगी भाई।
पर्याय है, वो परिवर्तनशील है। ये द्रव्यत्व नाम का गुण कितना पावरफुल है। ये द्रव्यत्व नाम का गुण कह रहा है आपकी अज्ञानता मिट जाएगी और ज्ञान में बदल जाएगी। ये द्रव्यत्व नाम का गुण ये कह रहा है कि आपकी दुख रूप पर्याय नष्ट हो जाएगी और सुख रूप पर्याय उत्पन्न हो जाएगी। ये द्रव्यत्व नाम का गुण ये कह रहा है कि आपकी रागादिक पर्याय नष्ट हो जाएगी और वीतराग पर्याय प्रकट हो जाएगी। इट इज पॉसिबल. क्या ये हो सकता है? कितनी गजब की शक्ति है, देख देख करके मजा आता है ना इस शक्ति को देख करके। हर समय बोलो, एक एक वाक्य इस तरह का कहा जाता है कि अनुकूलताओं में याद करो तो सुखी नहीं होवे, प्रतिकूलताओं में याद करो तो दुखी नहीं होवे। कौन सा वाक्य है? ये दिन भी न रहेंगे, है ना ऐसा वाक्य? ये दिन भी न रहेंगे, क्या ये दिन भी न रहेंगे? ये कैसा वाक्य है? ये वो वाक्य है जो ये कहता है, जो हमें बतलाता है कि भैया अनुकूलताओं में ज़्यादा तुम फूल रहे हो ना, ज़्यादा उछल रहे हो, सुनो ये दिन भी नहीं रहेंगे। क्या ये नहीं रहेंगे? ज़्यादा उछलने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा फूलने की ज़रूरत नहीं है, वक्त गुजर जाएगा, ये दिन भी नहीं रहेंगे, गुजर जाएगा समय, समय निकल जाएगा। अरे यार क्या बात कर रहे हो यार, अच्छा समय आता है, अच्छा अवसर आता है, हमारा मन ऐसा कर रहा है, समय को थाम लो, रोक लो इस समय को, रोक लो इस क्षण को, ये क्षण चला नहीं जाए, ये अवसर चला नहीं जाए, ये आनंद चला नहीं जाए। अरे भैया जाएगा ये तो जाएगा। इंद्रियजन्य सुख है, मिटेगा, बदलेगा। और जो दुख की परिस्थितियां हैं, बोले ये दुख की परिस्थितियां, बोले चिंता मत करो, ये परमानेंट नहीं रहेंगी, ये भी बदलेंगी।
हर चीज़ बदलती है, हर चीज़ परिणमनशील है, हर चीज़ परिवर्तनशील है, हर स्थिति बदलती है। समय हमेशा एक जैसा नहीं रहता है। दिन के बाद में रात और रात के बाद में दिन आते ही आते हैं। सुबह के बाद में शाम और शाम के बाद में सुबह होती ही होती है। अनुकूलताओं के बाद में प्रतिकूलताएं और प्रतिकूलताओं के बाद में अनुकूलताएं आती ही आती है। ये परिस्थितियां बदलती है। धूप के बाद में छाँव और छाँव के बाद में धूप होती ही है। चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, ये कहावतें क्या बतलाती है। समय कभी एक जैसा नहीं रहता। ये बचपना नहीं रहेगा, ओजस भैया ये चला जाएगा। युवावस्था, युवावस्था नहीं रहेगी परमानेंट। वृद्धावस्था, वृद्धावस्था नहीं रहेगी परमानेंट। अगला जन्म, अगला भाव परमानेंट नहीं है कुछ भी, कुछ भी यहाँ परमानेंट नहीं है। ये द्रव्यत्व नाम का गुण ये कह रहा है, इस वस्तु को जग में पलटता है सदा। द्रव्यत्व गुण इस वस्तु को जग में पलटता है सदा, लेकिन कभी भी द्रव्य तो तजता न लक्षण संपदा। अपनी लक्षण और अपनी संपदाओं को ये द्रव्य कभी भी छोड़ता नहीं है। मेरा कहने का मतलब यह है, आप इनको देखिए और आनंद मनाइए। हर परिस्थिति को देखिए। साहब कोरोना हो गया, अरे साहब परमानेंट नहीं है कोरोना, क्या बात कर रहे हो साहब। बुखार हो गया तो बुखार कोई परमानेंट है क्या? क्या नहीं नहीं साहब, डॉक्टर ने कही है भाई साहब ये तो घुटनों का जो दर्द है ना, ये तो मरे ही पीछा छोड़ेगा, ये तो परमानेंट हो गया भाई साहब अब तो। क्या क्या कहा? अरे डॉक्टर ने जवाब दे दिया साहब ये जो कमर का दर्द है ना, अब ये तो भाई साहब मरे ही पीछा छोड़ेगा। क्या ये तो पंडित जी क्या बतलाएं आपको, अब ये छूटेगा नहीं, अभी तो छूटेगा नहीं कभी भी। कि क्या बात कर रहे हो, मरे ही छूटेगा डॉक्टर कह तो रहा है, तुमने कैसे समझ लिया कि नहीं छूटेगा? नहीं छूटेगा तो जब देवगति में जाओगे तो अपने कमर दर्द को लेकर के वहां पीड़ित रहोगे, क्या लगता है? देवगति में जाओगे और जब आपको विदेश क्षेत्र जाने के लिए कहेंगे तो आप ये कहोगे नहीं नहीं मेरे तो घुटनों में दर्द है, मेरे तो चला नहीं जा रहा है, मैं सीमंधर भगवान की दिव्य ध्वनि सुनने के लिए कैसे जाऊं, मैं तो जा नहीं सकता हूं। ऐसा बोलोगे क्या? मिट जाएगा, जीवन बदल जाता है, शरीर छूट जाता है, शरीर की अवस्था शरीर के साथ में रह जाती है। और क्या है, इतनी सुंदर तो व्यवस्था है। नहीं नहीं साहब कोरोना नहीं छूटेगा, अरे साहब छूटता नहीं है, साहब छूटता नहीं, अरे छूटता नहीं है तो लेकर के देवगति में, देवगति में कोरोना फैलाने का विचार है क्या? है? वहां सब देवों को जाकर के पॉजिटिव करोगे, कैसे चलेगा? सोचो जरा।
और आकुलता आकुलता में मर रहा है तो क्या नरक में जाकर के पॉजिटिविटी फैलाएगा? कोई पॉजिटिविटी तो होनी चाहिए, लेकिन वहाँ क्या कोरोना पॉजिटिव फैलेंगे नरक में जा जा करके, कैसे होगा काम? यहाँ की बीमारी यहीं रह जाती है, कहीं नहीं जाती है। यहाँ की बीमारी परभव में साथ में नहीं जाती है। नहीं नहीं साहब, हमने सुना है त्रियंचों में भी फैल फैल रहा है। हमने न्यूज़पेपर में पढ़ा था पंडित जी, बाघ में भी फैल रहा है। तो बाघ में फैल रहा है तो जन्म से थोड़ी ना लेकर के आया है कोई कोरोना वाला पेशेंट, मर के उसने बाघ के रूप में जन्म ले लिया। क्या रणथंबोर के बाघ कोरोना पॉजिटिव पाए गए। राजस्थान में हमारे रणथंबोर है, बाघ के लिए बहुत प्रसिद्ध है क्षेत्र। और न्यूज़पेपर में खबर आई रणथंबोर में जो बाघ हैं वो कोरोना पॉजिटिव पाए गए। तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ, यहाँ से कोई मनुष्य मर करके वहाँ जन्म ले लिया होगा, कोरोना लेकर के गया होगा साथ में? नहीं, ऐसा तो कैसे हो सकता है? तो वही तो कह रहे हैं परमानेंट नहीं है। ये क्या कह रहे हैं यहाँ? ये द्रव्यत्व नाम का गुण ये कह रहा है जाता ही नहीं है कोई चीज साथ में, कोई चीज साथ में जा ही नहीं सकती है। देखिए, जिस शक्ति के निमित्त से, बड़ा गजब का प्रकरण है, आगे बढ़ेंगे, दो चार गुण और हैं, इनको पूरा करेंगे अभी, भावना तो ऐसी है। जिस शक्ति के निमित्त से द्रव्य की अवस्था निरंतर बदलती रहे, इतना सा याद रखिए, जिस शक्ति के कारण द्रव्य की अवस्था निरंतर बदलती रहे, क्या परिणमन होता रहे, अवस्थाएं बदलती रहे, उसे क्या कहते हैं?
परिणमन होता रहे।
द्रव्यत्व नाम की शक्ति, द्रव्यत्व नाम का गुण कहते हैं। अवस्था बदलने वाला। कितना मैं ऐसा लगता है अज्ञानी अज्ञानी नहीं रहेगा, मिथ्या दृष्टि मिथ्या दृष्टि नहीं रहेगा, पापी पापी नहीं रहेगा। बोलो द्रव्यत्व नाम का गुण ये कह रहा है किसी व्यक्ति को पापी देख करके आप उससे घृणा मत करो, क्योंकि जिसे आप पापी देख रहे हो वो पापी परमानेंट नहीं रहेगा। बोलो किसी एक ऐसे व्यक्ति को देख करके आपके मन में कैसा भाव आता है जो मेरा विरोध कर रहा हो, चलो मेरी छोड़ो, किसी ऐसे व्यक्ति को देख करके आपको कैसा भाव आता है जो मुनिराज का विरोध कर रहा हो, किसी ऐसे व्यक्ति को देख करके आपको कैसा भाव आता है जो भगवान का विरोध कर रहा हो, किसी ऐसे व्यक्ति को देख करके आपको कैसा भाव आता है जो तीर्थंकर परमात्मा का विरोध कर रहा हो। मेरा इशारा समझ गए होंगे बहुत सारे लोग, भाव समझ गए होंगे। जब हम सामान्य लेवल से चल रहे थे तब तक तो ठीक है, मूर्ख है, पागल है, और जब हमने बात कही तीर्थंकर परमात्मा का विरोध कर रहा है, तो आपके दिमाग में बात तुरंत आ जानी चाहिए, भैया मारीची की बात तो नहीं कर रहे हो आप।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक हैं श्री निहाल चंद्र जी जैन, श्रीमती अचरज कुमारी जैन, श्री घेवर चंद्र जी जैन, श्रीमती कल्पना देवी जैन, श्रीमती सुनीता जैन, श्री विनय जैन, श्रीमती पूर्वी जैन, जयपुर, राजस्थान।